हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका फ्रेंड Sarvesh rajput एक बार फिर से आगे आपके साथ कुछ शेयर करने के लिए। और आज की इस वीडियो में मैंने जो प्लांट succulent factory से मंगाए हुए थे, जिनका मैंने अनबॉक्सिंग का वीडियो बनाया था, और उन्हीं प्लांट को आज मैं पॉट में शिफ्ट करने वाला हूँ। अगर आप सकुलेंट ग्रोइंग में बिल्कुल नए हैं तो आपके लिए थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा कि आप नए प्लांट को परचेज़ कैसे कर सकते हैं, और स्पेशली जब आप बेयर रूटेड प्लांट परचेज़ करते हैं ऑनलाइन, तब आप उनको पॉट में कैसे लगा सकते हैं। और अगर आपने अनबॉक्सिंग वाला वीडियो नहीं देखा हुआ है तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में ऊपर कार्ड में दे दूंगा, अगर आप जा चाहें तो देख सकते हैं। बाकी मैं डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट नंबर भी दे दूंगा, अगर आप ऑनलाइन सकुलेंट परचेज़ करना चाहते हैं तो आप परचेज़ कर सकते हैं। और अगर हम बात करें सकुलेंट को लगाने के लिए Potting mix की, तो Potting mix पे मेरा डिटेल्ड वीडियो चैनल पे अवेलेबल है। अगर आपने नहीं देखा है तो मैं इसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में ऊपर कार्ड में दे दूंगा, आप जा करके देख सकते हैं। फिलहाल एक मोटा मोटा आइडिया दे दूँ आपको कि सकुलेंट और cactus लगाने के लिए Potting mix आपको ऐसा रखना होता है जिसमें फंगस लगने के चांसेस कम हो। रूट्स इनकी काफ़ी हेयरी होती है, काफ़ी सॉफ्ट होती हैं, इनको फैलने के लिए बिल्कुल आराम सा माहौल मिल जाए। अगर आप नॉर्मल गार्डन सॉइल यूज़ करते हैं Potting mix के रूप में, तो वहाँ पे क्या होता है कि इनकी रूट्स उतनी तेज़ी से फैल नहीं पाती हैं और पानी भी वहाँ पे चोक होने की प्रॉब्लम होती है, तो आपके प्लांट मर सकते हैं। इसलिए मैं जब भी Potting mix अपने सकुलेंट या cactus के लिए यूज़ करता हूँ तो ऐसा यूज़ करता हूँ जो कोई काफ़ी सॉफ्ट हो, जिसमें रूट्स काफ़ी अच्छे से फैल सकें, प्लस पानी बिल्कुल भी उसमें ना रुके। और जो मैं सकुलेंट और cactus के लिए Potting mix इसमें यूज़ करता हूँ, उसमें मैं सैंड, मोटे दाने वाले जो कि कंस्ट्रक्शन में यूज़ होता है, wood charcoal, vermi compost और बोन मील, ये और थोड़ा सा fungicide powder मिक्स करके अपना Potting mix मैं तैयार करता हूँ। और इस Potting mix में मुझे काफ़ी अच्छा रिजल्ट भी मिल रहा है। मेरे जो पहले के प्लांट लगाए हुए हैं सकुलेंट और cactus के, वो काफ़ी तेज़ी से ग्रोथ कर रहे हैं अपनी, काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं और उनमें अभी तक कोई प्रॉब्लम ज़्यादा देखने को नहीं मिली है। और सकुलेंट के लिए पॉट सिलेक्शन में भी आपको खास ख्याल ये रखना है कि ड्रेनेज होल काफ़ी अच्छा होना चाहिए, जिससे जो पानी है, जो एक्स्ट्रा पानी है, वो फट से ड्रेनेज होल के माध्यम बाहर निकल जाए। और इस बार मैंने स्क्वायर पॉट लिया हुआ है, इनका लोकल मार्केट में मुझे स्क्वायर पॉट मिल गया, तो क्योंकि स्क्वायर पॉट थोड़ा सा डिफरेंट लुक देते हैं आपके गार्डन को और स्पेस भी कम लेते हैं क्योंकि आपस में चिपके हुए होते हैं। तो अगर आप देखें, अगर आपको स्क्वायर पॉट मिल जाते हैं तो आप स्क्वायर पॉट भी ले सकते हैं। बाकी मैं एक वेबसाइट की लिंक दे दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, जहाँ पे आपको स्क्वायर वाले पॉट मिल जाएंगे। तो अब सकुलेंट्स को मैं साइड में रखता हूँ और पॉट को रखता हूँ सामने, जिसमें Potting mix मैं फिल करके इनको बारी बारी प्लेस करता हूँ। और सबसे पहले तो मैं इनके ड्रेनेज होल पे कुछ पत्थर के टुकड़े रख देता हूँ, पत्थर या पुराने गमले के टूटे हुए टुकड़े रख देता हूँ जिससे इनका जो ड्रेनेज होल है वो चोक ना होने पाए, प्लस हमारा जो Potting mix है वो डायरेक्ट इससे बाहर ना निकलने पाए। और अब हम इसमें अपना Potting mix फिल कर लेंगे।
अच्छे से हम Potting mix को इसके अंदर प्रेस करके फिल कर लेंगे, जिससे कोई भी एयर गैप बीच में ना रहने पाए। और एक चीज़ आप ये ख्याल रखें कि जब भी आप नए succulent परचेज़ करें बेयर रूटेड, तो कभी भी उनको आप ऊपर से पानी का स्प्रे मत करें कि आपने सोचा कि काफ़ी दिन से जर्नी में है और आपने ऊपर से पानी का स्प्रे कर दिया, तो उसके बाद क्या होता है कि आपके प्लांट सड़ना शुरू हो जाते हैं। कभी भी आप नए प्लांट के ऊपर पानी का स्प्रे मत करें। जब भी आप इनको लगाएं तो बिल्कुल ऊपर वाला भाग ड्राई रखें, क्योंकि अगर आप ड्राई नहीं रखते हैं, क्योंकि होता क्या है कि जब आपके प्लांट जर्नी से आते हैं, कुरियर से आते हैं आपके घर पे, तो उसमें कई बार क्या होता है कि उनमें सड़न वाली प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। अगर आप उनको गीला करते हैं तब वो तुरंत सड़ना शुरू हो जाएंगे। तो हमेशा अपने प्लांट को ड्राई रखने की कोशिश करें आप। इसके बाद हम किसी टूल की हेल्प से इसमें हल्का सा स्पेस बना लेंगे, जहाँ पे अपने हम succulent प्लांट की रूट्स को अंदर डाल सकें। फिर इसी में अपने प्लांट की हम रूट्स को अंदर डाल देंगे और उसके बाद Potting mix को अंदर तक फिल करके इसे अच्छे से प्रेस करके अपने प्लांट को हम सेट कर लेंगे। और इसी तरह हम अपने सारे के सारे succulent प्लांट को पॉट में लगा लेंगे। और उसके बाद किसी वाटर स्प्रे से या फिर कोई भी आपके पास जो भी टूल हो उसे काफ़ी आराम से, जिससे इसका Potting mix ज़्यादा डैमेज ना होने पाए, दूसरी चीज़ हमारा प्लांट भी भीगने ना पाए ऊपर से, आराम से अपने प्लांट को अच्छे से पानी दे देंगे और तब तक पानी देंगे जब तक इसका पूरा का पूरा Potting mix अच्छे से गीला ना हो जाए। और ऐसे ही अपने हम सारे के सारे succulent प्लांट को अच्छे से पानी दे देंगे। उसके बाद इनको किसी ऐसी जगह पे रख देंगे जहाँ पे अंधेरा तो ना हो लेकिन इनडायरेक्ट सनलाइट आए, डायरेक्ट सनलाइट वहाँ पे ना आए। लगभग 5 से 6 दिन के बाद ही आप इनको डायरेक्ट सनलाइट में रखें। और गर्मियों में आप इनको बिल्कुल भी आउटडोर मत रखें, जहाँ पे ऐसी जगह पे रखें जहाँ पे मॉर्निंग की सनलाइट तो आ जाए लेकिन उसके बाद दिन भर इनडायरेक्ट लाइट आए। या फिर आपके पास अगर ग्रीन नेट की व्यवस्था है तो आप इन सारे प्लांट को ग्रीन नेट के नीचे रख सकते हैं 4 से 5 दिन के बाद। मैंने सारे के सारे succulent या cactus को पॉट में लगा दिया है। जैसे कि मैंने अनबॉक्सिंग में बताया था कि मैं कुछ प्लांट का गिव अवे भी करने वाला हूँ, और जैसे ये क्रेसुला ओवाटा मैं देने वाला हूँ, इसके अलावा ये आफ्रा का प्लांट देने वाला हूँ, उसके अलावा ये एचिनॉप्सिस cactus की वैरायटी है। ये 3 प्लांट मैं गिव अवे में देने वाला हूँ, या फिर मैं कुछ और प्लांट भी हो सकता है कि सिलेक्ट करूँ अभी कुछ दिनों के बाद। तो मैं अपने चैनल पर जाऊँगा, जो सबसे ज़्यादा एक्टिव सब्सक्राइबर, 1 या 2 सब्सक्राइबर्स में कॉन्टैक्ट करूँगा, मैं उनके नाम अपने कम्युनिटी पेज पर दे दूँगा। आप मुझको व्हाट्सएप पर या फिर Facebook पे जहाँ से भी आप कांटेक्ट कर सकें, कांटेक्ट करके अपना एड्रेस दे दें, मैं उनके एड्रेस पे ये प्लांट भेज दूंगा। क्योंकि ये प्लांट अभी शौक में है, तो जैसे ही प्लांट एक बार स्टेबल हो जाए, इनमें अच्छी सी ग्रोथ शुरू हो जाए, तो उसके बाद में, इसलिए मैंने इसको फॉर्म में लगाया हुआ है, कोकोपीट में लगाया हुआ है, परलाइट में लगाया हुआ है, जिससे ज़्यादा वेट ना बने, तो मैं पूरा का पूरा ग्लास के साथ ही उनको भेज सकूँ आगे।
तो I hope friends आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक नहीं किया हुआ है। तो कोई भी सवाल होता है, कोई सुझाव होता है, आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दें फ्रेंड्स। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.